वेल्कम टू मैं चैनल स्वेता आज की चैनल लाइफ इस्टाइल आज मैं पानकेक बनाने वाली हूँ जिसकी आइसिंग भी करूँगी तो उसके लिए मैंने पान फ्लेवर ग्लेज और पान फेलिंग भी तयार की है केक्टिंच के केक्टिंच में ओयल लगाकर प्राच्मेन पेपर लगा दिया मैंने तीन पान की पत्तिया ली है मैंने उससे मैं मिक्सी के जार में बारीक पीस लूँगी केक में डालने के लिए two-third cup मैंने milk लिया है उसी में से थोड़ा समय इसमें डाल रही हूँ इसी तरीके से बारिक कर लेना है half cup मैंने यहां refine oil लिया है unflavored half cup गाड़ी दही लेनी है two-third cup मैंने पिसी हुई चीनी लिया इन तीनों को मैं hand blender से अच्छी तरीके से blend कर लूँगी जब तक कि यह smooth ना हो जाए यह देखने में थोड़ा light और fluffy हो जाएगा अब मैं इसमें half teaspoon baking powder और one-fourth teaspoon baking soda डाल कर इसे भी mix कर लूँगी mix करने के बाद मैं इसे 5 minutes के लिए side में छोड़ दूँगी इसमें bubble आने लगेंगे अब मैं सुखी सामगरी को एक जगा छान लूँगी one and half cup मैंने मैदा लिया है साथी मैंने two table spoon corn flour लिया है one table spoon मैं milk powder ले रही हूँ जो की optional है एक से दो बारी से छान लूँगी सामगरी को इस mixture में डाल दूँगी और इसमें थोड़ा सा milk भी साथ में डालूँगी two third cup मैंने यहां milk लिया था मैदे के उपर depend करता है two table spoon के करी मुझे और milk लगा था मैदे और दूद को दो बार में मैंने डाला है पान को बारीक मैंने पीस लिया था उसे अब मैं इसमें पूरा डाल दूँगी साथ ही मैं इसमें leaf green कलर डाल रही हूँ यह भी optional है two third cup मिल के बाद मुझे two table spoon के करीब और लगा था जिससे better मेरा perfect त्यार हो चुका था one table spoon मैंने यहां गुलकंद लिया है और साथ ही मैंने यह लिया है चॉकलेट और केक के flavor को बढ़ाने के लिए डिलाइट का कलकत्ता मीठा पान यह आता है उसे मैंने वन टेबल इस्पून लिया है मैं यहां वन टीश्पून पास पास लूँगी अगर आपके पास टूटी फूटी है तो उसे मैदे में इस तरीके से coat करके और इसमें add कर लें टेबल इस्पून मैंने टूटी फूटी लिये डिफरेंट कलर के और उसमें वन टीश्पून मैदा डाल के उसे coat कर लिया ताकि टूटी फूटी केक के नीचे ना बैठ जाए 40 जी को 180 डिग्री पे preheat किया है और इसे 180 डिग्री पे 40 मिनट के लिए मैंने बेग कर लिया 40 जी में मुझे 40 मिनट लगे हैं अगर आप इसे कडाही में बेग करेंगे तो 42 मिनट या 50 मिनट लगेंगे 40 मिनेट के बाद आप चेक करती रहें मैंने यहाँ दो पान के पत्ते और लिये हैं और इसे तोर कर थोड़े से पानी के साथ बारीक चितना हो सके मैं इसे पीस लूँगी इसमें जो रस निकला है उसे मैं अलग छान लूँगी और जो चानने के बाद टुकरे बचे होंगे पान के उसे हमें फेकना नहीं है उसे मिक्सी के जार में ही छोड़ देना है टू टेबल स्पून मैं निट्रल ग्लेज लूँगी निट्रल ग्लेज की रेस्पी मेरे चैनल पे है आप चाहें तो देख सकते हैं टू टेबल स्पून मैं यहाँ पे विपिंग क्रीम ले रही हूँ जो की रूम टेंपरेचर पे है अभी इसमें मैं ये पान का जूस जो मैंने निकाला था वो डाल दूँगी इसे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसमें वन या टू ड्रॉप कलर डाल दूँगी ताकि इसमें कलर आजाए लीफ का इसे भी मिक्स कर लूँगी और आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट कलर आया है पान फ्लेवर ग्लेज तयार है इस बचे हुए पान के टुकड़े में वन टेबल इस्पून नीट्रल ग्लेज डाल देंगे साथी मैं डिलाइट्स का कलकता मीठा पान वन टेबल इस्पून डाल दूँगी थोड़ा ज्यादा कम होने से कोई फार्ट ने पड़ेगा का 1 tablespoon या Omэт M 1 tablespoon मैंने गुलकन डाल दिया है और 1 tablespoon के बराबर मैं इसमें पानी डाल दोंगी24 के इसे पीषना नहीं है इसे दरदरा Нेर भी रखना है यह किसा एकिंाई को मैंने ठीन लेयर में काट लिया है और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से चारो तरफ सारी चीजे स्प्रेड हुई है आप इसे बना कर ऐसे ही सुखा भी टी टाइम केक की जगा पे खा सकते हैं बिना आइसिंग के भी ये बहुत टेस्टी लगेगा केक के लेयर पे मैंने पहले पानी हलका सा डाला है और उसके बाद मैं क्रीम लगा रही हू इसके उपर मैंने जो फिलिंग बनाई थी वही डालूंगी आधी आधी फिलिंग करके मैं दोनों पार्ट में फिलिंग डाल दूंगी इसी तरीके से मैं नेक्स्ट लेयर रखूंगी और उसके उपर पानी डाल कर क्रीम लगा लूंगी और बचे हुए फिलिंग को भी डाल मिनिट के लिए फ्रेज में रख दूंगे क्रम कोट हो चुका है 15 मिनिट के बाद मैं इस पर फाइनल आइसिंग कर रही हूं और इसके साथ देकुरेशन भी करूंगी दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर करें साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए है और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल अब मैं इसके ओपर पान फ्लेवर गलेज, डालूंगी, आप देख सकते हैं कितना perfect हुआ है गलेज, आप इस तरीके से dripping कर लेंगे, पान फ्लेवर गलेज या फिर पान फ्लेवर फिलिंग के लिए आप को market जाने के बिलकुल जरूरत नहीं, आप इस तरीके से बना सकते हैं अब इसके उपर आप अपने हिसाब से कोई भी डेकुरेशन कर सकते हैं मैं इस तरीके से रोज बना कर इसके उपर रखूंगी ग्लेज डालने के बाद आप 10 से 15 मिनट के लिए इसे सेट होने के लिए फ्रीज में रख दे और उसके बाद इसके उपर डेकुरेशन करें पान फ्लेवर केक बहुत ही रिफ्रेशिंग होता है और बहुत ही टेस्टी बनता है आप भी इसे जरूर एक बार ट्राइ करें आप अगर आइसिंग ना भी करना चाहे तो इसे टी टाइम केक के रूप में आप खा सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगेगा दोस्तो इसे मैंने डेकुरेट कर दिया है और इसके उपर एक मीठा पान भी मैंने रख दिया है अब मैं इसे आपको काट कर दिखाती हूँ कि ये कितना सॉफ्ट बना है अब भी इस केक को बनाईए और मुझे कमेंट केजिए कि आपका केक कैसा बना है थैंक यू